Hello friends, welcome back to the channel. So दोस्तों, ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो है मैं एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि terraform के जितने भी मैंने वीडियोस बनाए हैं अभी तक, ऑलमोस्ट जो है वो कंप्लीट हो चुका है ट्यूटोरियल। जितना भी मुझे लगता था कि एक प्रोडक्शन इन्वायरमेंट में या आपके ऑफिस इन्वायरमेंट में आपको जितना करना चाहिए या जितना आप यूज़ कर सकते हो terraform का, उस लेवल के मैंने जो है वीडियोस बना चुका हूँ। पूरा कंसेप्ट मैंने क्लियर करने की कोशिश करी है। यहाँ पर हालाँकि मैंने एग्जाम्पल्स कुछ ही रिसोर्सेज का दिया है, बट अभी तक आप समझ गए होंगे। अगर आप स्टार्टिंग से वीडियोस फॉलो कर रहे हो तो आप बाकी के रिसोर्सेज भी खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। कुछ चैलेंजेस आए थे हम लोगों को इस लैब के दौरान जो मैंने आपके सामने ही सॉर्ट आउट करे थे और मैंने कोशिश करी थी कि क्या प्रॉब्लम क्या था और उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या था। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको जो है काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा और आप एक्चुअली में जो है terraform के थ्रू आप डिप्लॉय करने के आई मीन कैपेबल हो गए या एलिजिबल हो गए हो, ठीक है। तो ये एक तरह से लास्ट वीडियो ही समझो terraform का। अगर आगे जाके मुझे लगा कि मुझे कुछ नया आ, कोई मेरे पास इशू आया है काम करने के टाइम पे जो मैंने सॉल्व किया है, या फिर मैंने कुछ नया फंक्शन इसमें कुछ यूज़ किया है, तो मैं डेफिनेटली अपलोड करूँगा। बट एक तरह से कंप्लीट जो terraform का ट्यूटोरियल है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, ओके। तो अब चलते हैं इस वीडियो में। तो इस वीडियो में जो है हम लोग कस्टम रोल डिफाइन कराएँगे, कस्टम रोल की डेफिनेशन जो है वो क्रिएट करेंगे और उस एक यूजर को उस पर्टिकुलर रिसोर्स ग्रुप के ऊपर असाइन करेंगे। जैसे कि लास्ट के वीडियो में देखा आपने कि हमने एक रिसोर्स ग्रुप बनाया था, एक यूजर बनाया था और इस यूजर को हमने रोल असाइनमेंट का रिसोर्स यूज करके रिसोर्स ग्रुप के ऊपर रीडर परमिशन दिया था, राइट। लेकिन मान लो मुझे कस्टम रोल बनाना है। अब कस्टम रोल आपको पता होगा कि हम लोग या तो रिसोर्स ग्रुप के ऊपर बना सकते हैं या तो फिर आप सब्सक्रिप्शन लेवल पे बना सकते हो, ठीक है। तो हम लोगों को अगर कोई कस्टम रोल डिफाइन करना है, कस्टम मतलब हमको कुछ ही परमिशंस का एक रोल डिफाइन करना है। आइडियली आपने देखा होगा कि आपके पास बिल्ट इन रोल्स होते हैं जो आप जैसे कंट्रीब्यूटर, रीडर, ये सब रहता है, राइट। अगर मान लो मुझे एक रोल डिफाइन करना है कि जहाँ पर ये बंदा, ये पर्टिकुलर यूजर जो है वर्चुअल मशीन को मैनेज कर सके, स्टोरेज अकाउंट को मैनेज कर सके, तो अगर ये कस्टम, इसमें कस्टम का मतलब यही होता है कि एक रोल ऐसा डिफाइन करना जिसके अंदर आपने कस्टम परमिशंस डिफाइन कर रखे हैं, ठीक है। तो उस तरह का रोल अगर आपको बनाना है तो आप terraform से किस तरह से बना सकते हो। तो ये हमारी स्क्रीन है एंड then ये हमारा लास्ट वीडियो का ही पूरा कोड है। अब मैं जाता हूँ अपने Azure RM provider के अंदर। यहाँ पर रोल हमने सर्च किया था लास्ट वीडियो में, यहाँ पर था Role Definition। तो Role Definition में ये एग्जाम्पल यूज है, इसको हम पूरा कॉपी करेंगे। आप यहाँ से भी कर सकते हो ऐसे कॉपी। अपने terraform यहाँ पर जाएँगे विजुअल स्टूडियो में और एंटर करके पेस्ट करेंगे। तो पेस्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं एक पहला जो है डेटा, आपको मैंने बताया था लास्ट के वीडियोस में डेटा हम लोग क्यों यूज करते हैं। डेटा का मतलब है कि हम एग्जिस्टिंग अगर किसी रिसोर्स का इंफॉर्मेशन यूज करना चाहते हैं अपनी स्क्रिप्ट में तो आप डेटा का यूज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करने वाले हैं, जो कस्टम रोल बनाने वाले हैं वो सब्सक्रिप्शन लेवल पे बनाने वाले हैं। एंड then उसके बाद हम लोग इस, इस यूजर को जो हमने यूजर बनाया था इसको हम उस कस्टम रोल को असाइन करेंगे इस पर्टिकुलर रिसोर्स ग्रुप के ऊपर, ठीक है। तो आपको फंडा समझ में आ गया कि हम क्या करने वाले हैं। तो फिलहाल मैं एज इट इज ही रहने देता हूँ, ठीक है। ये मेरा प्राइमरी सब्सक्रिप्शन लेगा क्योंकि मेरे पास दो सब्सक्रिप्शन है मेरे पर्सनल एनवायरनमेंट में।
एंड then अब रिसोर्स की बात करते हैं तो इसका मैं नाम देता हूँ let's say custom hyphen role definition, ऐसा नाम दे देता हूँ इसका, ठीक है। यहाँ पर मैं अपने कस्टम रोल का नाम देता हूँ let's say custom hyphen V M hyphen role, मैंने ऐसा नाम दे दिया। अब इसके अंदर मैं क्या डिफाइन करने वाला हूँ, स्कोप जो है मेरा यहाँ से ले रहा है Azure R M subscription dot primary data dot Azure R M subscription dot primary dot I D ले रहा है। डिस्क्रिप्शन में एज इट इज रखता हूँ। एक्शन, अब एक्शन क्या करेगा ये कस्टम रोल, तो मैं कहता हूँ लेट से मैं, हमने जो लास्ट वीडियो में यूजर बनाया था, ये यूजर क्या करना चाहिए उस पर्टिकुलर रिसोर्स ग्रुप में वर्चुअल मशीन स्टार्ट या स्टॉप या कुछ भी ऐसा कुछ करना चाहिए, राइट। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ एक्शंस में जाकर रोल डिफाइन करेंगे, परमिशंस डिफाइन करेंगे। तो उसके लिए मैं यहाँ पर जाता हूँ गूगल में और मैं सर्च करता हूँ Azure custom permissions, custom permissions ऐसा करके सर्च कर देता हूँ, ठीक है। तो सर्च करके देखते हैं कहाँ पर है, एज्योर रोल डेफिनेशंस में जाता हूँ, यहाँ पर कुछ दिखता है कि अपने को, ओके ये अपने को ऑथराइज दिखता है, जैसे वीएम वीएम का कुछ देखते हैं यहाँ पर अपने को मिल जाए तो। आ, हाँ ठीक है, ये मिल गया अपने को, राइट। तो कस्टम रोल यहाँ से हम लोग डिफाइन करते हैं। एंड अगर जिनको नहीं पता एज्योर में कहाँ से करते हैं, तो एज्योर में जैसे कि मैंने बोला या तो आप सब्सक्रिप्शन लेवल पे कर सकते हो या तो फिर आप रिसोर्स ग्रुप के ऊपर। तो कैसे करना है, आप सब्सक्रिप्शन पे जाओ, एक्सेस कंट्रोल में जाओ, ऐड में जाओ, ऐड कस्टम रोल पे जाओ। ये मैंने एज्योर की जो सीरीज है मेरी, ये सब मैंने वहां पर बता रखा है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप वहां पर जाके एज्योर भी सीख सकते हो, ठीक है। तो ये कस्टम रोल में आप डिफाइन करते हो, नेक्स्ट करते हो, परमिशंस डिफाइन करते हो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे वर्चुअल मशीन है, वर्चुअल, वर्चुअल मशीन, ठीक है। वर्चुअल मशीन में कहाँ पर आता है, कंप्यूट के अंदर आता है आपका, राइट। तो कंप्यूट में आप यहाँ पर देखो बहुत सारी परमिशंस है, राइट। तो वही परमिशंस हम लोग Terraform में डिफाइन करेंगे, जो कि आपकी बैकएंड में इस तरह से डिफाइन होता है, ठीक है। तो हम लोगों का कहाँ गया वो ये वाला डॉक्यूमेंट था। लेट से मैं कहता हूँ कि वो यूजर उस पर्टिकुलर रिसोर्स ग्रुप के अंदर कोई मशीन हो तो उसको स्टार्ट और रीस्टार्ट करे, ठीक है। तो मैं फिलहाल एग्जाम्पल के लिए और, और कंप्यूट रीड भी कर सके, तो मैं ये तीन परमिशंस कॉपी करता हूँ, मैं दिखा देता हूँ जूम आउट करके, ये देखो, ठीक है। इसको कॉपी करता हूँ और मैं इसको ये डिलीट कर देता हूँ, ब्रैकेट ऑन रखता हूँ, एंटर करता हूँ, यहाँ पर टैब प्रेस करके पेस्ट करता हूँ और थोड़ा सा इसको अलाइन कर देता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि मैं चाहता हूँ वो यूजर मेरा ये तीन एक्शन कर सके, ठीक है। बाकी सब कुछ एज इट इज रहेगा। ये कमेंट में फिलहाल हटा देता हूँ एंड लास्ट में ये हटा देता हूँ। देन उसके बाद अब यहाँ पर तो हमारा रोल कस्टम रोल क्रिएट हो जाएगा। अब हमको असाइन भी करना है, राइट। इस कस्टम रोल को इस यूजर के ऊपर हमको असाइन भी करना है, किसके ऊपर, किस रिसोर्स के ग्रुप के ऊपर, इस रिसोर्स ग्रुप के ऊपर, ठीक है। तो हम क्या कह रहे हैं, वापस से मुझे क्या करना पड़ेगा, ये जो असाइनमेंट का है, रोल असाइनमेंट का हम लोगों ने लास्ट के वीडियो में डिफाइन किया था, इसको मैं कॉपी करूंगा एंड then यहाँ पर लास्ट में आके इसको पेस्ट कर दूंगा और यहाँ पर लिख देता हूँ लेट से कस्टम वीएम असाइनमेंट, असाइनमेंट ऐसा रेफरेंस नेम दे देता हूँ, कुछ भी नाम आप अपनी तरफ से कुछ भी देख सकते हो, ठीक है। स्कोप में कहाँ पर करना है मुझे कस्टम रोल, रिसोर्स ग्रुप के ऊपर। Custom Role Definition name, मेरा जो कस्टम रोल का नाम है वो मुझे डिफाइन करना है। तो हमने नाम क्या दिया यहाँ पर, कस्टम वीएम रोल नेम दिया है। इसको कॉपी करना है और ये रीडर को हटा के यहाँ पर पेस्ट कर दो। Then उसका प्रिंसिपल आईडी मेरा यूजर का ऑब्जेक्ट आईडी रहेगा। डिपेंड्स ऑन, डिपेंड्स ऑन किसके ऊपर रहेगा, एक तो यूजर के ऊपर रहेगा, दूसरा मैं कहता हूँ कि ये मेरा Azure RM resource group के ऊपर भी डिपेंडेंसी है इसकी, क्योंकि रिसोर्स ग्रुप के ऊपर परमिशन देने वाला है। साथ ही साथ इसकी डिपेंडेंसी है मेरे इस Role Definition के ऊपर भी, क्योंकि जब Role Definition बनेगा तभी तो असाइन करेगा वो। तो मैं कहता हूँ Azure RM role definition dot custom role definition, ठीक है। इसको मैं कर देता हूँ सेव। अब गाइज ये सेव तो मैंने कर दिया, लेकिन एक चीज में और यहाँ पर मुझे याद आया, परमिशन, यहाँ पर मुझे एरर आएगा परमिशन से रिलेटेड, मैं आपको दिखा देता हूँ। प्लान करता हूँ, प्लान में तो इसने बोल दिया कि दो ऐड करेगा, लेकिन जब मैं अप्लाई करूँगा ना तो ये एरर फेंकेगा परमिशन का। तो ये देख सकते हैं आप, ठीक है। ये आप एरर पॉज करके वीडियो को पढ़ सकते हैं। ये बोलता है कि जिस, अ, आईडी से यानी कि सर्विस प्रिंसिपल से हम लोग रोल, अ, कस्टम रोल क्रिएट कर रहे हैं, वो बोलता है कि उस सब्सक्रिप्शन के ऊपर उसको परमिशंस नहीं है, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, लास्ट के वीडियो में आपने देखा होगा कि जब हमने एज्योर एडी यूजर बनाया था, ठीक है, तो हम लोगों ने सब्सक्रिप्शन लेवल पे एक रोल डिफाइन किया था, एक रोल असाइन किया था। क्या था वो, आर बैक, राइट। तो R back role based access control हमने ये असाइन किया था। इससे क्या होगा कि आप रोल असाइन कर सकते हो, ठीक है। इससे रोल आप जो है असाइन कर सकते हो या डिलीट कर सकते हो, बट इस परमिशन से आप डेफिनेशन या कस्टम रोल जो होता है नहीं क्रिएट कर सकते हो, जबकि आपको पता है ये हमारी सर्विस प्रिंसिपल है, इसी से ही हम सारा डिप्लॉयमेंट कर रहे हैं, राइट। और इसको जो है सिर्फ रोल बेस्ड एक्सेस कंट्रोल का परमिशन है, रोल बेस्ड एक्सेस कंट्रोल से जो है हम लोग डेफिनेशन यानी कि कस्टम रोल जो होता है वो क्रिएट नहीं कर पाएँगे, ना ही जो है कंट्रीब्यूटर एक्सेस से कर पाएँगे। तो इसके लिए बेस्ट वे क्या है कि यूजर एक्सेस एडमिनिस्ट्रेटर आप रोल जो है या परमिशन उसको यूज करो, ठीक है। तो लास्ट का वीडियो जो था, यानी कि आप यू-, चाहे आपको एडी में यूजर क्रिएट करना हो, चाहे रोल असाइनमेंट करना हो, या फिर कस्टम रोल क्रिएट करना हो, तो उसके लिए बेस्ट है कि आप यूजर एक्सेस एडमिनिस्ट्रेटर एक रोल आता है, आप उसको असाइन करो। आप ये रोल बेस्ड एक्सेस कंट्रोल नहीं भी एक्सेस करोगे चलेगा, but at least minimum user access, uh, administrator का रोल, अ, जो है असाइन करो, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इस परमिशन को डिलीट कर देता हूँ। ये मैंने डिलीट कर दिया है। एंड then मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जाके ऐड में जाता हूँ, मेरे सब्सक्रिप्शन में रोल असाइनमेंट में जाता हूँ और यहाँ पर प्रिविलेज में जाता हूँ। मैं कहता हूँ access, sorry not access, user, user access, user access administrator आ गया। ये आपका दोनों काम करेगा, रोल भी असाइन करेगा, यूजर भी क्रिएट करेगा, डेफिनेशन भी क्रिएट करेगा, ठीक है। नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ, मेंबर्स में जाता हूँ।
यहाँ पर मेरा जो सर्विस प्रिंसिपल का नाम था हमारा Terraform hyphen tutorials, Terraform hyphen tutorials, इसको सेलेक्ट करता हूँ, नेक्स्ट पे जाता हूँ। अगेन सेम चीज़, कंडीशन फिलहाल आप कुछ भी टेम्पररी कॉन्फ़िगर कर दो इस पर। प्रिविलेज में जाता हूँ, यूजर एक्सेस एडमिनिस्ट्रेटर पे जाता हूँ, सेलेक्ट करता हूँ, सेव करता हूँ, सेव करता हूँ और नेक्स्ट पे क्लिक करके रिव्यू एंड असाइन करता हूँ। तो मेरा ऐड रोल असाइनमेंट हो गया है। उसके बाद आपको पता है कि क्या करना है, आपको जो है इसको रिफ्रेश करता हूँ, दो बार दिख रहा है मुझे, ठीक है। इसके बाद मैं व्यू और एडिट पे जाता हूँ एंड then इस कंडीशन को डिलीट कर देता हूँ। अगर आप ये कंडीशन डिलीट नहीं करोगे तो आपका फिर से सेम एरर आएगा। ये मेरा जो है अब रोल अपडेट हो चुका है, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, वापस से मुझे प्लान चलाना पड़ेगा क्योंकि आप डायरेक्टली अप्लाई नहीं चला सकते हो। प्लान चलाता हूँ मैं, प्लान चलाने के बाद मेरा चल गया। अब मैं इसको क्लीन करके अप्लाई करता हूँ तो ये आप देख सकते हैं अभी जो है वो एरर नहीं दे रहा है मुझे, अभी मेरा कस्टम रोल क्रिएट कर रहा है वो कहाँ पर, सब्सक्रिप्शन लेवल के स्कोप में। सो गाइस फाइनली जो है दो चीज़ें ऐड हो गई हैं। दो चीज़ें क्या ऐड हुई हैं, जैसे कि हमने यहाँ डिफाइन कर रखा है, एक तो रोल असाइनमेंट होगा और दूसरा मेरा Role Definition क्रिएट होगा, ठीक है। हमारा कस्टम रोल का नाम है कस्टम वीएम रोल और उसके अंदर ये तीन परमिशंस हैं। अब हम इसको वेरीफाई कर लेते हैं पोर्टल में जाके। तो हमारा जो रिसोर्स ग्रुप था हमने उसके ऊपर अक्षज रावत एक यूज़र है उसको हमने यूजर, उस यूज़र को हमने एक्सेस दिया था। तो यहाँ पर जाता हूँ एक्सेस कंट्रोल में, रोल असाइनमेंट में, एंड then यहाँ पर स्क्रॉल करता हूँ मैं नीचे, तो आप देख सकते हैं अक्षज को जो है कस्टम वीएम रोल असाइन हो चुका है, ठीक है। और मैं इस पर क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दिख सकता है कि देखो हमने जो तीन परमिशंस दी थी, एक तो, अ, वीएम माइक्रोसॉफ्ट डॉट कंप्यूट का दिया, दिया था हमने, दूसरा हाँ माइक्रोसॉफ्ट डॉट कंप्यूट, और इसके अंदर ही आपका सारा का सारा आ गया, यानी कि सारा मतलब ये दो चीजें भी आ गई, स्टार्ट और रीस्टार्ट एक्शन भी आ गया, ठीक है। और आप यहाँ से जो है इस पर क्लिक करके जेसन में भी जाके आप वैलिडेट कर सकते हैं। जेसन में जाएँगे तो देखो मेरा कस्टम रोल का नाम यह है और एक्शन जो है ये तीन चीज करेगा, यानी कि ये जो यूजर है ये, ये तीन चीज कर पाएगा इस पर्टिकुलर रिसोर्स ग्रुप के अंदर। अब ये कस्टम रोल तो हमारा बन गया। इसी तरह से आप इस कस्टम रोल को किसी, अब हमारा वन टाइम क्रिएट हो चुका है, ठीक है, सब्सक्रिप्शन लेवल पे, आप इस कस्टम रोल को किसी और रिसोर्स ग्रुप या, अ, सब्सक्रिप्शन पे भी आप इसको असाइन कर सकते हो, ठीक है। तो गाइज I hope कि आपको Terraform का जो ट्यूटोरियल है ये आप, इससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। एंड जैसे कि मैंने बताया ये ऑलमोस्ट लास्ट वीडियो है, इसके आगे अगर कुछ मुझे लगेगा तो मैं डेफिनेटली अपलोड करूंगा, बट एक Terraform सीखने के लिए इतने वीडियोस काफ़ी कुछ, इतने वीडियोस काफ़ी हैं आप लोगों के लिए, ठीक है। तो गाइज वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना। And thanks for watching this video.